नमस्कार, मैं पुरुषोत्तम कुमार। अभी हम उपस्थित हैं औरंगाबाद जिले के पंचदेव धाम स्थित पंचदेव धाम मंदिर में। तो आए हम बातचीत करते हैं इस पंचदेव धाम मंदिर के बारे में। यहाँ पर उपस्थित हैं यहाँ पर के मठाधीश जो हैं बाबा हैं, उनसे जानकारी लेंगे कि आखिर यह पंचदेव धाम मंदिर नाम क्यों पड़ा। सबसे पहले आपका स्वागत है बाबा।
गणेश भगवान, अठारह भुजी दुर्गा जी, सूर्य नारायण भगवान, सीताराम दरबार, शिव पार्वती जी, इन देवता को पंचदेव कहते हैं, इसलिए इनका नाम पंचदेव धना पंचदेव धाम नाम पड़ा। सहायक में पंचमुखी हनुमान जी हैं, पंचदेव धाम में स्थित हैं।
और यहाँ पर यह पंचदेव धाम मंदिर की यहाँ पर शुरुआत कब से हुई, आखिर यह लोकार्पण कब से किया गया था यहाँ पर?
2003 ईस्वी से भूमि पूजन दिया गया था।
जी।
काम 2016 ईस्वी तक मंदिर का निर्माण कार्य हुआ।
जी।
6 फरवरी 2017 ईस्वी को सब पंचदेव धाम मूर्ति स्थापित हुए।
जी। जी। और इसके बारे में कुछ विशेषता बताएंगे पंचदेव धाम मंदिर के बारे में? आप बताएंगे बाबा इस पंचदेव धाम मंदिर के बारे में विशेषता आप लोग।
विशेषता यही है कि पंचदेव मंदिर के
क्या व्यवस्था है पंचदेव धाम मंदिर में?
यहाँ गौशाला भी है।
जी।
हम्म, गौशाला
और यहाँ पर कुछ अलग व्यवस्था, जैसा कि वहाँ पर एक मैडम ने बताया कि यहाँ पर गाय के गोबर से राखी बनाया जा रहा है, और वैसा टाइप में और कुछ यहाँ पर व्यवस्था?
और भगवान के प्रसाद शुद्ध घी में ही प्रसाद बनता है।
जी जी।
जी।
तो जैसा कि बाबा ने कहा कि यहाँ पर पंचदेव धाम मंदिर में यहाँ पर पंच देवता की यहाँ पर मूर्ति का स्थापना किया गया है, इसी वजह से यहाँ पर इस मंदिर का नाम पंचदेव धाम मंदिर नाम पड़ा। तो आइए देखिए, इस पंचदेव धाम मंदिर में यह भगवान श्री श्री सूर्य नारायण मंदिर है। तो आइए हम आपको मंदिर का दर्शन कराते हैं। कैमरामैन राहुल कुमार आने राहुल कुमार आए और इस भगवान सूर्य भास्कर की पावन नगरी है यह, भगवान भास्कर की भी यहाँ उपस्थित उपस्थिति है। तो यहाँ पर मठाधीश से जानकारी लेंगे कि यहाँ पर जो सूर्य भगवान की जो है यहाँ प्रतिमा का स्थापना कब किया गया था। यहाँ पर दिखाने का प्रयास करेंगे। देखिए यहाँ पर सूर्य भगवान की प्रतिमा का स्थापित प्रतिमा का स्थापना किया गया है। और यहाँ पर काफ़ी श्रद्धालु यहाँ औरंगाबाद ज़िले ही नहीं विभिन्न क्षेत्रों से यहाँ पर आते हैं। ये भाई साहब भी आए हुए हैं यहाँ पर। आप लोग यहाँ क्या करने आए हैं, आप बताएंगे? आप लोग बताएंगे?
घूमने आए हैं।
कहाँ से आप लोग हैं?
हम तो दरमियाँ rafiganj से आए हैं।
rafiganj से आए हैं। हम भी तो rafiganj से ही हैं।
वही दरमियाँ rafiganj से आए हैं।
अच्छा, तो आपको कैसे पता चला कि यहाँ पर पंचदेव धाम मंदिर में यहाँ पर काफ़ी प्रचलित मंदिर है?
यहीं बगल में मेरे ससुर ससुर का ही है, ससुरारी है।
अच्छा, आपको घूमकर कैसा लगा यहाँ पर?
बढ़िया लगा।
कब से आए हैं यहाँ पर घूमने आप?
हमें लेके तीन बार हो गए।
तीन बार हो गया। अच्छा ठीक है, और दिखाते हैं यहाँ पर आ, मंदिर की स्थापना की गई है। यह सूर्य भगवान का मंदिर था, तो और आगे दिखाने का प्रयास करेंगे। पूछ कर दीजिए। चलिए, ये देखिए यहाँ पर श्री श्री पंचमुखी हनुमान मंदिर है, वहाँ पर दिखाने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर हनुमान पंच, पंच मूर्ति में से एक मूर्ति यह पंचदेव धाम में पंचमुखी हनुमान मंदिर है। तो आइए अंदर दिखाने का प्रयास करते हैं कि यहाँ पर भगवान हनुमान जी की भी प्रतिमा स्थापित की गई है। देखिए यहाँ पर भगवान जी की प्रतिमा भी पंच प्रतिमा में से एक भगवान हनुमान जी की प्रतिमा स्थापित की गई है और तीन प्रतिमा है, उनका भी दर्शन आपको करा। और एक प्रतिमा जो तीसरा प्रतिमा है श्री श्री सीताराम मंदिर, यह भगवान राम एवं सीता जी की यहाँ पर प्रतिमा का स्थाप प्रतिमा स्थापित की गई है, जिसे कहा जाता है राम भगवान और सीता भगवान, जो कि रावण से जीत प्राप्त कर यह रावण पर जब जीत प्राप्त किए थे तो राम भगवान की जय जयकार हुई थी। और यहाँ पर दिखाने का प्रयास करेंगे, यहाँ भगवान राम एवं मैया सीता जी की प्रतिमा है, तो इन्हें दिखाने का प्रयास करेंगे। और आगे चलते हैं, दो प्रतिमा और है, उनसे भी यह कैमरामैन दिखाने का प्रयास करेंगे। ये एक मंदिर है श्री श्री शिव पार्वती मंदिर। यहाँ पे भगवान भोले शंकर एवं माता पार्वती जी का यहाँ पर प्रतिमा स्थापित किया गया है, उनको दर्शन करवाएंगे यहाँ पर। आइए दिखाते हैं, आप लोग सभी दर्शक लोगों को दिखाने का प्रयास करेंगे। ये भगवान भोले शंकर एवं माता पार्वती जी का प्रतिमा का स्थापना की गई है, यहाँ पर दिखाने का प्रयास करेंगे और आगे भी दिखाने का प्रयास करेंगे। स्टार्ट कीजिए। देखिए यहाँ पर दैनिक अग्निहोत्र में यहाँ पर पंचदेव धाम मंदिर में यहाँ पर वैदिक हवन किया जाता है, जो कि कहा जाता है भारत के जो वैदिक सनातन पुरातन ज्ञान के द्वारा यहाँ पर वैदिक मंत्रों द्वारा यहाँ पर वैदिक हवन भी किया जाता है। तो आगे और दिखाने का प्रयास करेंगे कि यहाँ हो गया ना, स्टार्ट करें। अभी इस पंचदेव धाम मंदिर में आपको दर, दर्शन कराऊंगा श्री श्री शिव गंगा सरोवर गंगा घाट। यहाँ पर एक गंगा घाट भी है जिसमें छठ व्रती लोग छठ पूजा भी करते होंगे। इस गांव के जितने भी गांव के जितने भी हैं ग्रामवासी हैं, यहाँ पर आके छठ पूजा में इस गंगा घाट में सभी लोग छठ व्रती लोग छठ व्रत भी करते होंगे, जो कि काल लिखा भी गया। यह एक आध्यात्मिक सरोवर है, इसमें आध्यात्मिक उद्देश्य से ही स्नान किया जा सकता है, मनोरंजन के लिए नहीं है। इसका महत्वपूर्ण बिंदु दिया गया है और इसमें दूसरा बिंदु है, इसमें आध्यात्मिक एवं पुण्य पुनीत स्नान करने का महत्व एवं समय प्रातः तीन बजे से सात बजे तक एवं संध्या में पाँच बजे से छः बजे तक केवल छठ व्रतियों के लिए समय की पाबंदी नहीं है। यहाँ पर साफ साफ शब्दों में दिया गया है कि केवल छठ व्रतियों के लिए समय की पाबंदी नहीं है। और तीसरा यहाँ पर पॉइंट दिया गया है, सरोवर में स्नान करने हेतु साबुन, शैम्पू इत्यादि का प्रयोग वर्जित है, सिर्फ मिट्टी लगाकर स्नान किया जा सकता है। चौथा पॉइंट है, सरोवर में स्नान करने के बाद शिव जी को जल चढ़ाना या मंदिर में पूजा करना आवश्यक है। और पांचवा पॉइंट है, नौका का नौका के उपयोग हेतु प्रबंधन का अनुमति लेना आवश्यक है। इस शिव गंगा सरोवर का दर्शन कराएंगे, दिखाने का प्रयास करेंगे कि यहाँ पर आ, किस प्रकार और बहुत ही अच्छे तरीक़ों से यहाँ पर शिव गंगा सरोवर का जो स्ट्रक्चर है वह काफ़ी विकसित है यहाँ पर, जो कि यह औरंगाबाद ज़िले के पंचदेव धाम मंदिर, यह पंचदेव धाम मंदिर में यह जो शिव भगवान का जो स्ट्रक्चर है, शिव भगवान का जो यहाँ पर प्रतिमा का स्थापित किया गया है, यह गंगा घाट जो जिसे गंगा सरोवर कहा जाता है उसके बीचों बीच किया गया है, उसे दिखाने का प्रयास करेंगे। देखिए यहाँ पर किस प्रकार सुसब सु, सुशोभित किया गया है यहाँ पर, ताकि यह औरंगाबाद ज़िले में यह काफ़ी चर्चित का विषय बना है। इसे दिखाने का प्रयास करेंगे। देखिए यह सरोवर के बीचों बीच यह जो तालाब है, तालाब यह सरोवर जो है, सरोवर के बीचों बीच यह भगवान शिव शंकर की प्रतिमा का स्थापित किया, स्थापना किया गया है। दिखाने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर भगवान शिव शंकर जी की प्रतिमा है, तो इस प्रतिमा का भी दर्शन करेंगे। देखिए यहाँ पर भगवान भोले शंकर जी की यहाँ पर प्रतिमा का स्थापना किया गया है, जो कि यहाँ पर शिव गंगा सरोवर के बीचों बीच है यह, और ये पिलर पर ही यह खड़ा किया गया है, जो कि यह बहुत ही अद्भुत स्ट्रक्चर है। यहाँ औरंगाबाद जिला में यह समझिए तो अलग एक स्ट्रक्चर है, एक पंचदेव धाम मंदिर का अलग एक प्रारूप को दर्शाता है। तो यहाँ पर यहाँ के ग्रामीण यहाँ पे उपस्थित है, उनसे बात करें कि आखिर आप यहाँ कब से घूमने आए हैं?
अब यहाँ बहुत दिन से घूमने आ रहे हैं।
और यहाँ पर कब मेला लगती है यहाँ पर लगभग?
यहाँ पे बहुत कुछ होता है शादी विवाह भी होता है बहुत सारे लोग आते हैं। यहाँ कई जोड़ा शादी विवाह भी होता है।
जी जी।
जग भी होता है।
इस जगह के बारे में बताएंगे, पंचदेव धाम मंदिर के बारे में।
यही पंचदेव धाम के मंदिर के ही बारे में बता रहे हैं जो यहाँ पे शादी भी होता है। और <clears throat> बहुत सारे लोग शादी विवाह में यहाँ उपस्थित होते हैं। बहुत तरह से यहाँ लड़कियों का भी स्किल मिलता है जैसे राखी बनाना दिया वगैरह बहुत सारे चीज़ स्किल यहाँ मिलता है।
जी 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 जी
बहुत सारे दूर दूर के लोग यहाँ पे आते हैं।
जी। तुम किस लिए आया बाबू यहाँ पर?
मैं यहाँ पर घूमने के लिए आया हूँ।
कहाँ से आया है तुम?
मैं rafiganj से आया हूँ औरंगाबाद जिला से।
तो जैसा कि इन्होंने कहा भी कि यहाँ पर सारे महिलाओं को स्किल्स भी मिलता है। यहाँ पंचदेव धाम मंदिर में घूमने के साथ साथ यहाँ पे स्किल्स का भी आ, प्रयोग किया जा रहा है ताकि यहाँ पे जितने भी आसपास ग्रामीण उपस्थित हैं उन्हें स्किल्स के माध्यम से रोज रोजी रोजगार का अवसर प्रदान किया जाए। तो बाकी हमारे साथ बने रहें, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।